ठाणे के घोड़बंदर रोड स्थित sunact cancer institute का उद्घाटन सुप्रसिद्ध अभिनेत्री महिमा चौधरी के हाथों किया गया। बता दें कि अभिनेत्री महिमा चौधरी ने वहां इलाज करवा रहे कई मरीजों के साथ बातचीत करते हुए नजर आई और अभिनेत्री महिमा चौधरी लोगों से अपने खान पान और पर्यावरण की रक्षा करने और पेड़ लगाने की भी अपील की।
हमारे ख्याल से, और डॉक्टर साहब भी इसी बात को कहेंगे कि हमारी हर चीज़ में बहुत सारा पोल्यूशन है, चाहे वो हवा में हो, पानी में हो, खान पान में हो। इतनी पेस्टिसाइड्स स्प्रेइंग होती है और मिलावट होती है। आप सोशल मीडिया पे चले जाइए, आपको मतलब एक राई के दाने से लेके मतलब मिर्ची में और हर चीज़ में मिलावट, और तेल में जो आप खाना खाते हैं, जो तेल यूज़ होता है, उन सब चीज़ों में बहुत टॉक्सिन्स हैं। और स्पेशली हमारे जो बच्चे हैं उनके लिए I feel कि this is not right. I think हम यही बात कर रहे थे अभी कि सब डॉक्टर्स को, हम सबको एज सिटीजन्स एक ज़ोर बनाना चाहिए, एक आवाज़ उठानी चाहिए कि एडमिनिस्ट्रेशन थोड़ा और कड़क हो। ये जितनी भी मिलावट हो रही है खाने के ऊपर और पोल्यूशन के ऊपर भी थोड़ा काम किया जाए, और पानी में जो पोल्यूशन है और हर चीज़ में। तो स्वच्छ भारत तब बनेगा जब ऑल अराउंड एक हेल्दी एनवायरनमेंट मिलेगा। I think वो बहुत ज़रूरी है। पेड़ लगाओ और जितनी ज़्यादा पेड़ लगाओगे उतना अच्छा है। I think एक दिन होना चाहिए जहाँ सबको जाके अपने कम्युनिटी में अपने नाम का एक एक पेड़ लगाना चाहिए। ऐसे मूवमेंट्स हम खुद शुरू कर सकते हैं, तो हमें करने चाहिए।
ज्ञात हो कि इस cancer इंस्टीट्यूट के बारे में डॉक्टर पाटिल ने बताया कि इस इंस्टीट्यूट में कई नए आधुनिक तकनीकी का इस्तेमाल किया जा रहा है, जिससे cancer मरीजों को बहुत लाभ मिल रहा है।
डॉक्टर प्रोफेसर विजय पाटिल, मैं मेडिकल ऑन्कोलॉजिस्ट हूँ और आज thank you first of all आप सब हमारे sunact cancer institute, जो इंडिया का सबसे पहला GMP setup है, CAR-T cellular therapy transplant करने के लिए आप आए, इसलिए मैं आपका आभारी हूँ। देखिए, जैसे मैडम ने और सर ने बताया कि cancer बहुत बार बहुत कारणों के कारण होता है। एक दो कारण को हम पकड़ सकते हैं, लेकिन बहुत से कारण एक साथ आते हैं तो cancer होता है। और ये कहा जा रहा है कि इंडिया में cancer जो है वो बढ़ने वाला है और लगभग ये जो आज के नंबर है उससे 3 से 4 गुना ज़्यादा ये cancer बढ़ेगा। अवेयरनेस ना होने के कारण हमारे पेशेंट्स लेट स्टेजेस में आते हैं और उस कारण से पेशेंट्स के इनिशियल ट्रीटमेंट के सक्सेस रेट्स उतने अच्छे नहीं होते। तो सबसे पहला इन्फॉर्मेशन और मैसेज ये है कि ज़्यादा अवेयरनेस होनी चाहिए। जैसे मैडम ने कहा कि खुद के बॉडी की सेल्फी डॉक्टर्स को दिखाइए ताकि ये cancer जल्दी पकड़ा जाए।
अभी क्योंकि ये लेट स्टेजेस में आते हैं तो इनिशियल ट्रीटमेंट्स के बाद बहुत बार फेलियर आ जाती है और मरीज़ निराश हो जाता है कि अभी मैं ठीक हूँगा या नहीं होऊंगा। ऐसे ही इस सिचुएशन में अभी बहुत सारी नई दवाइयाँ आई है, इम्यूनोथेरेपी की दवाइयाँ, टारगेटेड थेरेपी की दवाइयाँ, उसी तरह सेलुलर थेरेपीज आई है, कार्टी की दवाई आई है, allogenic CAR T, autologous CAR T, T cell receptor therapies, gamma delta therapies. ये ऐसे एडवांस स्टेजेस में भी पेशेंट्स को होप देती है कि इनकी बीमारी कंट्रोल में आ सकती है और इनका लाइफ स्पैन है जो अच्छी तरह से एक्सपांड हो सकता है और साथ में क्वालिटी ऑफ लाइफ, मतलब मरीज़ की क्वालिटी का लाइफ की काफ़ी अच्छी रहती है।
ये है एनपी न्यूज़ नेटवर्क और आप देख रहे हैं JJV news, सिर्फ खबर नहीं सच्चाई का आईना।